आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। इस वीडियो का विषय है तंत्र और ऋषि। तंत्र और वेद और विभिन्न शास्त्रों की उत्पत्ति के बारे में मैंने जो वीडियो पहले बनाया है, दिव्य ज्ञान शास्त्र की उत्पत्ति, वेद, तंत्र और योग, उसको अवश्य सुन लीजिएगा, जिससे कि उसमें समझ में आएगा कि ये दिव्य ज्ञान कहाँ से उत्पन्न होता है और उसका क्या, किस तरह से हमारे पास पहुँचता है। और चूँकि ये तंत्र और ऋषि इसका टॉपिक है, तो मैं तंत्र के बारे में और वेद के बारे में थोड़ा सा एक जानकारी और देना चाहूँगा, जो कि वैसे मैंने Sadhana पथ एक वाले वीडियो में बताया था। उसमें से कुछ जानकारी और आपको फिर से बता रहा हूँ कि जो हिंदू धर्म है उसमें दो तरह की करंट चल रही होती हैं, या कहिए दो तरीके के धार्मिक जो शास्त्र हैं वो रहते हैं, उनके ऊपर आधारित दो करंट्स या धाराएं चल रही होती हैं। उसमें एक है निगम, जो कि वेद और वेदों से जुड़े हुए जो भी शास्त्र हैं उनको फॉलो करते हैं, उनको मानते हैं। और दूसरा है आगम, जिनको कि जो कि तांत्रिक ग्रंथों के ऊपर जो आधारित विचारधारा है वो उसको फॉलो करते हैं, उसको तंत्र भी कहते हैं। अब आगम जो होते हैं वो उसमें भी दो प्रकार के होते हैं कि जो कि वेदों को, पहला तो वो जो कि वेदों को फॉलो करते हैं, ब्रॉड प्रिंसिपल्स को, दूसरा जो है वेदों के प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं करते हैं। इस प्रकार के आगम जो होते हैं बहुत थोड़े से हैं, जिनको कि वामाचार या लेफ्ट हैंड पाथ ऑफ शाक्त कहते हैं, इसको अघोर भी कहते हैं। जो हिंदूज़ हैं वो ज़्यादातर निगम और आगम दोनों धाराओं को मिक्स, मिश्रण जो है उसको इस्तेमाल करते हैं और अपनी साधनाओं में उसका उपयोग करते हैं। अब इन दोनों धाराओं को जानना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि जब दोनों धाराओं को जानने, जाना जाता है तभी जो हिंदू धर्म है उसकी डीप फिलॉसफी क्या है, उसकी कल्चर क्या है और रिलीजियस उसकी कितनी डेप्थ है, ये समझ में आती है। अगर केवल आगम पढ़ें या केवल निगम पढ़ें तो पूरी पकड़ नहीं आ सकती है, इसलिए दोनों को पढ़ना आवश्यक है। अब निगम आगम में थोड़ा सा अंतर इस तरह से भी समझना चाहिए कि निगम जो होते हैं, जो कि यानी वेद की बात बोलूँ तो ये प्रिंसिपल्स पर ज़्यादातर आधारित रहते हैं, और दूसरा है आगम जो कि प्रैक्टिसेस पे ज़्यादा आधारित रहते हैं। अब निगम जो होता है वो ज़्यादातर अपर कास्ट ऑफ हिंदू जो है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य वगैरह, उनके लिए मतलब माना जाता है कि उनको वो कर सकते हैं। और जो आगम है उसमें कोई बंधन नहीं है, उसमें कोई शूद्र भी होगा, स्त्रियां भी होंगी, वो भी कर सकते हैं। हालांकि ये डिस्टिंक्शन जो है बहुत सही सही नहीं है। वेद जो है वो पूरी मानवता के लिए हैं, उनको कोई भी कर सकता है यदि करना चाहे तो। अब आगे आगम टेक्स्ट जो हैं, यानी आगम जो स्क्रिप्चर्स हैं, यानी मैं तंत्र जो साहित्य है उसकी बात कर रहा हूँ, उसकी तीन ब्रांचें हैं, तीन शाखाएं हैं। पहला है शैव, दूसरा है वैष्णव और तीसरा है शाक्त। शैव में 28 शैव आगम होते हैं। ये तीन प्रकार की जो फिलॉसफी होती है उसको शो करते हैं। वो है द्वैत, दूसरा है अद्वैत, तीसरा है द्वैत अद्वैत। और वैष्णव तंत्र जो है इसमें 108 वैष्णव आगम होते हैं, इनको पांच पांच रात्र कहते हैं। ये जो है विशिष्टाद्वैत फिलॉसफी को बताते हैं। और जो शाक्त तंत्र है इसमें 77 शाक्त 77 शाक्त आगम या शाक्त तंत्र होते हैं। इनको इनको ही ज़्यादातर पॉपुलर तरीके से तंत्र कहा जाता है और ये अद्वैत फिलॉसफी को बताते हैं। अब तंत्र जो होता है ये होता क्या है कि कुछ खास किस्म के प्रिंसिपल और उनकी प्रैक्टिसेस इस तरीके से करी जाएं कि जो कि हमको सच्ची जान नॉलेज दें, यानी सच्ची नॉलेज परब्रह्म ही होता है तो वहाँ तक ले जाएं, यानी मोक्ष तक ले जाते हैं। ये इनका लक्ष्य होता है। ये जो रिचुअल्स हैं, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस हैं, उनमें बहुत मेटिकुलस होते हैं, बहुत ध्यान से और हर चीज़ों को एक एक स्टेप को देखते हुए चलते हैं और कराते हुए चलते हैं। तो स्टेप्स बहुत इसमें नीटली डिफाइंड होते हैं कि क्या क्या करना चाहिए। लेकिन इन सारी चीज़ों को जानने के लिए एक सच्चा गुरु होना ज़रूरी है। अब सच्चा गुरु कौन होगा इसके बारे में तो मुझे आगे वीडियो बनाऊंगा, उसमें समझ में आएगा। लेकिन सच्चे गुरु को जानने से पहले ही समझना चाहिए कि सच्चे गुरु उनको ही मिलते हैं जो कि सच्चे शिष्य होते हैं। हर एक को सच्चे गुरु नहीं मिल सकते हैं। अब सच्चे शिष्य नहीं हो तो क्या हम सच्चे शिष्य नहीं बन सकते हैं? ये ऐसी बात भी नहीं है। वो साधनात्मक पक्ष की चीज़ है, उनके लिए साधनात्मक पक्ष के जो वीडियो आगे आएंगे उसमें आप लोग देखिएगा कि किस प्रकार से कोई एलिजिबल नहीं भी हो तो किस प्रकार से वो एलिजिबल बन सकता है कि वो सच्चा गुरु प्राप्त कर सके और तंत्र और वेद दोनों में आगे बढ़ सके, जहाँ तक वो जाना चाहे जा सके। तो तंत्र में क्या है कि जो स्पिरिचुअल प्रिंसिपल्स हैं वो गुरु जो होते हैं वो बताते हैं, लेकिन वो प्रैक्टिकल कराते हुए चलते हैं, जिससे कि शिष्य जो है वो एक्सपीरियंसेस गेन करे, अनुभव। बिना अनुभव के तो आगे बढ़ने का कोई मतलब ही नहीं है। ये बात मैंने पिछले किसी वीडियो में बताई है, मुझे अभी याद नहीं आ रहा किस वीडियो में, लेकिन उसमें मैंने आसन के बारे में शायद जब जानकारी दी है, वो शायद साधना पथ जो होगा दो, ये वाला वीडियो होगा, उसमें आप लोग देखिएगा। तो आसन का कितना महत्व है, आसन में बैठ के साधना कितने का करने का कितना महत्व है। अब जो अनुभव होते हैं उसके आधार पे जो है गुरु अपने शिष्य को आगे बढ़ाता है, उसको बताता हुआ चलता है।
अब अगर कोई प्रूफ ही चाहे कि तंत्र का कहाँ हुआ है तो उसके लिए कई रेफरेंसेस में एक रेफरेंस मैं दे सकता हूँ, वह कुलार कुलार्णव तंत्र करके है। उसमें ये दिया हुआ है कि ये जो है तंत्र जो है टॉप लेवल से सीधे परम शिव से वहाँ से उनकी उत्पत्ति हुई है। और जो कि जिनका महत्व तो बिल्कुल श्रुति की तरह से है, वेदों के तरीके से भी है, जो कि ऋषियों ने अपनी समाधि की स्टेट में बैठ के उनको देखा है और समझा है इसको। लेकिन ये बात को क्लियरली समझ लेना चाहिए कि वेद और तंत्र इन इन दोनों का ये मतलब सर्वोच्च विद्याएँ हैं जिनके द्वारा मोक्ष तक प्राप्त किया जा सकता है। अब इस समय ये वीडियो बता बनाने का मेरा एक और भी उद्देश्य है कि आज के समय में आपने बहुत सारे ये वर्ड सुना होगा, ये जो वर्ड तांत्रिक लोग इस्तेमाल करते हैं और वो तांत्रिक शब्द जो होता है उसको अच्छे भावना से इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे गलत लोग आ गए जिन्होंने इस तंत्र विद्या का दुरुपयोग करने की सोची। हालांकि दुरुपयोग करने वाले खुद ही नष्ट हो जाते हैं। ये मैं आगे जब वीडियो तंत्र बाधा और जो तांत्रिक लोग होते हैं उनका क्या हश्र होता है उसके बारे में जब बनाऊंगा तो समझ में आएगा। लेकिन वेद और तंत्र ये सब काम जो है ऋषियों का ही है। ये मेरा वीडियो इस बनाने का उद्देश्य यही है। अब कौन से मैं यहाँ ख़ास तौर पे मैं उन ऋषियों की बात यहाँ पे अब ज़रूर करूँगा जो कि वेद में वर्णित हैं और आपको तंत्र में भी वर्णित मिलेंगे आपको। जैसे मैं नाम बता रहा हूँ, दधीची, ऋषि कश्यप, ऋषि विश्वामित्र, ऋषि याज्ञवल्क्य, ऋषि गौतम, ऋषि दुर्वासा। दुर्वासा को क्रोध भट्टारक भी कहा जाता है और ये कहा जाता है कि उन्होंने भगवान कृष्ण को चौंसठ कलाओं का ज्ञान दिया था। दुर्वासा ऋषि को इस कलयुग में तंत्र का पिता कहा जाता है, father of tantra in Kaliyuga. ये जो थे दुर्वासा ऋषि श्री विद्या, काली और परम शिव की उपासक थे। फिर इसके बाद नाम आता है अगस्त्य ऋषि का। इनकी खास जो प्रसिद्ध पुस्तकें हैं, शास्त्र हैं, इनके लिए शाक्त सूत्र, श्री विद्या भाष्य और इनकी जो पत्नी थी लोपामुद्रा, वो श्री विद्या की बहुत बड़ी उपासिका थी। इसके बाद नाम आता है गुरु दत्तात्रेय का। ये जो थे श्री विद्या और महाकाली विद्या के उपासक थे। इनकी पुस्तकें हैं श्री दत्त संहिता और ये जो है श्री विद्या के बारे में है। अब अगर मॉडर्न मैं अपने समय की बात करूं तो इसमें आप शंकराचार्य का नाम सभी ने सुना है, लेकिन ये बहुत कम लोग जानते हैं कि शंकराचार्य जो थे वो फॉलोअर थे वेद और तंत्र दोनों धाराओं के।
शंकराचार्य खुद स्वयं में अपने आप में वेदों के अथॉरिटी थे, बट वो एक डिवोटी भी थे, साधक थे श्री विद्या के, भुवनेश्वरी के और मातंगी महाविद्या के। ये जानकारियाँ जब सामने तंत्र और ऋषि के टॉपिक में जो मैंने दी, ये इसलिए कि ऋषियों का क्या कंट्रीब्यूशन है, क्या महत्व है और ये ये विद्या कितनी पवित्र विद्या है, ये बताने का मैंने प्रयास किया है। आशा करता हूँ कि आपको ये सब जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। बाकी आप सब लोग कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।